हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार दरोगा भर्ती 2020-21 2213 पोस्ट के लिए आज हम लोग सेट नंबर टू देखेंगे। कल सेट नंबर वन देख चुके हैं, जिसमें Current Affairs updated में क्वेश्चन करा रहा हूं। आप सभी लोगों से निवेदन होगा कि इसे टेस्ट के भांति लीजिएगा और अपना स्कोर जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अगर कोई क्वेश्चन में डाउट होता है तो वो भी जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत सरकार के नए रेल मंत्री कौन है। अभी पता है कि आपको पहले रेल मंत्री पीयूष गोयल थे, लेकिन अभी मंत्रिमंडल में विस्तार भी किया गया है और बदलाव भी किया गया है। तो अब नए रेल मंत्री कौन है ये आपको बताना है। ठीक, तो ये है अश्विनी वैष्णव। अश्विनी वैष्णव जो है ये भारत सरकार के नए रेल मंत्री बने हैं। ये याद रखिएगा। जो रेल का परिचालन हुआ था सबसे पहले ये उन्नीस सौ अठारह सौ तिरपन में हुआ था। अठारह सौ तिरपन में मुंबई से ठाणे के बीच में हुआ था और उस समय जो गवर्नर जनरल थे लॉर्ड डलहौजी थे। ये ध्यान में रखिएगा। जो ये अश्विनी वैष्णव जी हैं ये आईआईटी कानपुर से पढ़ाई कर चुके हैं और आईएएस अधिकारी भी रह चुके हैं। अब इन्हें रेल मंत्री बनाया गया है। तो पहले के आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा है, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचांक 2021 में भारत का कौन सा स्थान रहा? अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचांक 2021 में भारत का कौन सा स्थान रहा ये आपको बताना है। ठीक, क्वेश्चन नंबर दो है, तो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचांक जो जारी किया जाता है ये यूएसए के chamber of commerce global innovation policy centre द्वारा जारी किया जाता है। ठीक, यही जारी करता है और ये जारी किया गया था 23 मार्च 2021 को, जिसमें भारत को रैंक दिया गया है पिछले साल की तरह ही चालीसवां। पिछले बार भी चालीसवां था, मिस की 2021 में आप देखिएगा तो आपको 40 स्थान है, 2020 में भी 40 स्थान है, लेकिन 2019 में ये 36वें स्थान पर था। ये ध्यान में रखिएगा। तो दूसरे के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर सी हो जाएगा। आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, महावीर एवं बुद्ध ने किसके शासनकाल में उपदेश दिए? महावीर स्वामी जो कि जैन धर्म के वास्तविक तीर्थंकर या चौबीसवें तीर्थंकर माने जाते हैं, और महात्मा बुद्ध दोनों ने किसके शासनकाल में उपदेश दिए थे? तो ये याद रखिएगा, हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार, बिंबिसार के शासनकाल में ये दोनों आपको उपदेश दिए थे। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा, तीसरे के आंसर हो जाएगा ए, बिंबिसार। ठीक, आराम से आप लगा लीजिएगा, क्वेश्चन पूछता है तो बिंबिसार के जो पहला बौद्ध संगीति हुआ था राजगृह में वो अजात शत्रु के शासनकाल में हुआ था, और दूसरा जो हुआ था ये काला अशोक के शासनकाल में हुआ था वैशाली में। तीसरा जो हुआ था पाटलिपुत्र में अशोक के शासनकाल में बौद्ध संगीति हुआ था, और चौथा जो हुआ था वो कुंडलग्राम कश्मीर में आपको हुआ था कनिष्क के शासनकाल में। बौद्ध संगीति पूछता है तो जरूर याद रखिएगा। ठीक, चंद्रगुप्त मौर्य जो है ये मौर्य वंश के संस्थापक माने जाते हैं। ठीक, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, सिरका एवं बेकिंग सोडा की अभिक्रिया से क्या बनता है? सिरका एवं बेकिंग सोडा की अभिक्रिया कराया जाएगा तो क्या बनेगा? सबसे पहले सभी ऑप्शन देख लीजिए। सिरका और बेकिंग सोडा की अभिक्रिया कराया जाएगा तो इसमें से सी ओ टू बनता है। क्या बनता है? सी ओ टू बनता है। ठीक, यह याद रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सी ओ टू बनेगा। आगे चलते हैं, तो इसके आंसर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। यहाँ पर देख लीजिएगा।
डी हो जाएगा आंसर। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, निम्नलिखित में से ग्रीन हाउस गैस का मुख्य घटक कौन है? इसमें से बताना है कि ग्रीन हाउस गैस का मुख्य घटक कौन है। आपके सामने ऑप्शन मैं दे देता हूँ, ये देख सकते हैं, ये रहा आपके सामने ऑप्शन, ठीक। ग्रीन हाउस गैस इसमें से कौन कौन है? तो ये देखिए कार्बन डाइऑक्साइड भी होगा, ठीक, मीथेन भी होगा जिसे मार्स गैस बोला जाता है, और ये दलदली क्षेत्रों या धान के क्षेत्रों या आपको जैसे पगुराई करती है गाय भैंस तो उसके मुंह से भी निकलता है। नाइट्रस ऑक्साइड जो है ये भी होगा। इनमें से सभी जो हो जाएंगे ये क्या हो जाएंगे, ग्रीन हाउस गैस हो जाएंगे। इसमें ओजोन भी आ जाता है। ओजोन दो प्रकार के होते हैं, एक तो ओजोन ऊपर जो लेयर में पाया जाता है समताप मंडल में, ठीक, और एक ओजोन होता है जो कि क्षोभ, क्षोभ मंडल में पाया जाता है। क्षोभ मंडल में पाए जाने वाला जो ओजोन है वो बहुत खतरनाक होता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। और उसे भी किस गैस में गिना जाता है, तो ग्रीन हाउस गैस में गिना जाता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो ये क्वेश्चन का आराम से आप आंसर लगा लीजिएगा, डी फाइव आंसर डी हो जाएगा, ठीक। जैसे कि नाइट्रस ऑक्साइड हुआ, मीथेन हुआ, ओजोन हुआ, सी ओ टू हुआ, जला जलवाष्प हुआ, ये सभी आपको ग्रीन हाउस गैस में आते हैं। और ये सब क्या करते हैं कि जो सूरज के सूरज के औरत जो विकिरण होते हैं, जो उसका उसमें ये जो प्रभाव होता है उसे अवशोषित कर लेते हैं, बाहर निकलने ही नहीं देते, जिसके कारण पृथ्वी का जो वातावरण या पृथ्वी का जो वायुमंडल है वो काफ़ी गर्म हो जाता है। अभी देखिएगा पृथ्वी के वायुमंडल में अठहत्तर परसेंट आपको पाया जाता है नाइट्रोजन और बीस पॉइंट नब्बे परसेंट या पंचानवे परसेंट के करीब ऑक्सीजन पाया जाता है। और आपको सी ओ टू की संख्या देखिएगा परसेंट में तो जीरो पॉइंट जीरो थ्री पाया जाता है, जीरो पॉइंट जीरो थ्री इतना कम पाया जाता है, फिर भी ये समझिए कि पूरा एकदम गर्मी अभी देख सकते हैं, जैसे जैसे जीवाश्म ईंधन बढ़ रहा है, जैसे जैसे जलाया जा रहा है और जैसे जैसे पेड़ की कटाई हो रहा है, सी ओ टू की मात्रा और बढ़ती जा रही है, जिसके कारण पृथ्वी का तापमान भी बढ़ते जा रहा है। और पृथ्वी का तापमान बढ़ने के कारण ग्लेशियर पिघल रहा है, मौसमी दशना दशाओं में मतलब एक बार परिवर्तन आ रहा है, ठीक, बहुत से बीमारी उत्पन्न हो रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि निम्नलिखित में से टोक्यो ओलंपिक 2021 से हटने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया? देखिए टोक्यो टोक्यो ओलंपिक से हट गया है यह देश और ये विश्व के पास सबसे पहला देश बना है, ठीक, कोरोना वायरस के चलते ही इसकी कोविड के जो प्रसार हो रहा है उसके कारण ही हटा हुआ है। और इसका आप नाम जान रहे हैं, इसका नाम हो जाएगा उत्तरी कोरिया। आराम से लगा लीजिएगा, सिक्स के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक, ये नहीं लेगा ओलंपिक, टोक्यो ओलंपिक में हिस्सा उत्तरी कोरिया, सब सिक्स के आंसर ए हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, सिगरेट लाइटर में निम्न में से कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? जो सिगरेट लाइटर होता है ना, छोटा सा लाइटर आप देखे होंगे, सिगरेट जलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक, उसमें कौन सी गैस का इस्तेमाल किया जाता है? तो देखिए सिगरेट लाइटर में ब्यूटेन का इस्तेमाल किया जाता है, ब्यूटेन जो गैस है इसका इस्तेमाल किया जाता है। और ब्यूटेन और प्रोपेन इसका आपको इस्तेमाल किया जाता है एलपीजी गैस में, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस जो एलपीजी जो हमारे घरेलू गैस आता है घर में, उसमें आपको ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण मिलता है। और आपको लाइटर बोले तो आपको ब्यूटेन का आपको मिलता है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक। मीथेन को मार्स गैस भी बोला जाता है, मार्स गैस मीथेन को बोला जाता है। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर पूर्वी घाट पश्चिमी घाट मिलती है? पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के मिलन स्थान किस पहाड़ी पर होता है, ये आपको बताना है। ये आपके सामने ऑप्शन है, देख लीजिए।
ठीक। तो पूर्वी और पश्चिमी घाट दोनों मिलन स्थल जो होता है वो, वो है नीलगिरी की पहाड़ी। कौन सी पहाड़ी? नीलगिरी की पहाड़ी। यहाँ पर देखिएगा ये आपको पश्चिमी घाट और ये पूर्वी घाट, यहाँ पर आपको मिलन स्थल होता है नीलगिरी पहाड़ी पर, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पर क्वेश्चन अगर पूछे तो आराम से आप लगा लीजिएगा नीलगिरी पहाड़ी। और नीलगिरी पहाड़ी का सबसे आपको ये है कि नीलगिरी पहाड़ी का पूछ सकता है सबसे ऊंचा चोटी, तो दोदा बेटा जो है ये नीलगिरी पहाड़ी का सबसे ऊंचा चोटी है। अगर दक्षिणी भारत की सबसे ऊंची चोटी पूछे तो वो हो जाएगा अनाईमुड्डी, अनाईमुडी हो जाएगा दक्षिणी भारत के सबसे ऊंची चोटी हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन अगर पूछता है तो लगा लीजिएगा। और नीलगिरी देखिए बायो स्फीयर रिजर्व भी है नीलगिरी, ये भी ध्यान में रखिएगा। और नीलगिरी को आपको ब्लू माउंटेन के नाम से भी जाना जाता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक नौ देखिए, इक्यानवे दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस किससे सम्मानित किया गया? इक्यानवे जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया गया था इससे किससे सम्मानित किया गया, ये आपके सामने ऑप्शन है, देख लीजिए। इक्यानवे आपको जो फिफ्टी वन आपको दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है इसे आपको किससे सम्मानित किया गया, ठीक, इक्यावन, तो इक्यावन दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जो दिया गया है ये रजनीकांत को दिया गया है। और इनसे पहले जो दिया गया था पचासवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार वो अमिताभ बच्चन को दिया गया था, ठीक। और सबसे पहले आपको दादा साहेब फाल्के पुरस्कार भी पूछ सकता है, तो सबसे पहला जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दिया था ये उन्नीस सौ उनहत्तर में शुरुआत ही किया गया था और उस समय दिया गया था देवकी रानी जो कि अभिनेत्री थी उनको ही दिया गया था, ठीक। दादा साहब फाल्के के स्मृति में ये दिया जाता है दादा साहब फाल्के पुरस्कार। तो इक्यावन के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, आराम से ए लगा लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन के आंसर नहीं, माफ़ कीजिएगा, नाइन्थ के आंसर हो जाएगा आपको क्वेश्चन ए हो जाएगा, ठीक। और इक्यावन ये दादा साहब फाल्के पुरस्कार है रजनीकांत, तो नाइन्थ के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से लंदन में किसने इंडिया हाउस की स्थापना किया था। ये बताना है कि निम्नलिखित में से लंदन में किसने इंडिया हाउस की स्थापना किया था, ये आपके सामने ऑप्शन रहा। तो लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किया गया था, इसमें से किसके द्वारा स्थापना किया गया था, तो श्याम जी कृष्ण वर्मा, श्यामजी कृष्ण वर्मा द्वारा ये स्थापना किया था गया था लंदन में 1905 में यह स्थापना किया गया था। इंडियन होम रूल सोसाइटी की भी स्थापना इनके द्वारा ही किया गया था 1905 में, और इंडिया हाउस की भी स्थापना इनके द्वारा ही किया गया था, ठीक। तो ये इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, राज्यसभा में राज्यों को प्रतिनिधित्व निम्नलिखित में से किस आधार पर दिया जाता है। जो राज्यसभा है उसमें राज्यों का जो प्रतिनिधित्व दिया जाता है वो किस आधार पर दिया जाता है, ये आपको बताना है। राज्यसभा में राज्यों का जो प्रतिनिधित्व दिया जाता है ये किस आधार पर दिया जाता है, ठीक, आपके सामने ये ऑप्शन रहा। तो देखिए रा, राज्यसभा में जो राज्यों का प्रतिनिधित्व है उसके बारे में आपको जो अनुसूची चार है उसमें बताया गया है कि किस राज्य से कितने आपको लोग जाएंगे राज्यसभा में। जैसे बिहार से जाते हैं राज्यसभा में सोलह सोलह राज्यसभा का सीट है बिहार से, ठीक। और ये चुन कौन चुनता है, तो ये आपको जो विधानसभा के सदस्य होते हैं वो चुनते हैं। लेकिन ये किस पर आधारित है, किसका आधार बनाया गया था, तो उनकी जनसंख्या के अनुपात में। जहाँ के ज़्यादा जनसंख्या है वहाँ पर राज्यसभा के ज़्यादा लोग भेजे जाते हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश से ज़्यादा लोग भेजे जाते हैं, और जहाँ पर कम है वहाँ से कम भेजे जाते हैं। तो ये जनसंख्या का आधार ही बनाया गया था आपको, और लोकसभा की भी सीट ने सीट कहीं ना कहीं जनसंख्या के आधार पर ही बंटवारा किया गया था, और अलग अलग जो भी सीट है वो जनसंख्या के आधार पर ही बंटवारा किए जाते हैं, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। तो आराम से ये क्वेश्चन आप लगा लीजिएगा, जनसंख्या के अनुपात में ही राज्यसभा के प्रतिनिधित्व को दिया गया, और अनुसूची चार में इसके बारे में दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? इसमें से कौन से मौर्य राजा थे जो कि दक्कन जो है ये दक्कन में विजय प्राप्त किए थे, मौर्य राजा थे। तो मौर्य राजा वो थे चंद्रगुप्त मौर्य ही, जो कि मौर्य वंश की स्थापना किए थे, इन्होंने दक्कन में आपको विजय प्राप्त की थी, ठीक। तो बारह के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर डी हो जाएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, कलिंग रत्न सम्मान 2021 से किसे सम्मानित किया गया? कलिंग रत्न सम्मान 2021 से किसे सम्मानित किया गया ये आपको बताना है। तो कलिंग रत्न सम्मान 2021 किसे दिया गया है ये बताइए, क्वेश्चन पूछता है बार बार, ठीक। तो ये आपको दिया गया है करंट में, क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। ये दिया गया है विश्वभूषण हरिचंद, विश्वभूषण हरिचंद्र को दिया गया है। भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने साहित्य के प्रति उनके योगदान के मान्यता देने के लिए आंध्र प्रदेश के गवर्नर आपको जो विश्वभूषण हरिचंद्र को 2021 के लिए कलिंग रत्न सम्मान प्रदान किया है, कलिंग रत्न सम्मान। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, हाल ही में किसको शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्रालय का मंत्री बनाया गया? इससे बताना है कि किसे शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्रालय के मंत्री बनाया गया है हाल ही में, ठीक, ये आपको बताना है, आपके सामने ऑप्शन है। तो हाल ही में किसे बनाया गया है शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्रालय के मंत्री, क्वेश्चन पूछ सकता है। तो अभी देखिए मंत्री बहुत फेरबदल किए गए कैबिनेट स्तर के मंत्री, तो धर्मेंद्र प्रधान को अब बना दिया गया है शिक्षा एवं कौशल विकास मंत्री, ठीक, धर्मेंद्र प्रधान को बना दिया गया, ठीक। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, इसरो ने ब्राजील के अमेजोनिया वन को किस यान से प्रक्षेपित किया? तो सबसे पहले जो अमेजोनिया है ना, ये आपको जो है, जो अमेजोनिया है ये सैटेलाइट, ये ब्राजील का है, सबसे पहले ये याद रखिएगा। और ये अमेजन जो आपको जंगल पाया जाता है ब्राजील में, उसके नाम पर है, ठीक। और ये इंडिया के इसरो द्वारा प्रक्षेपित किया गया, किस यान से प्रक्षेपित किया गया, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ये किया गया था P S L V C fifty one द्वारा, P S L V, P S L V C fifty one द्वारा प्रक्षेपित किया गया है, ठीक। यह क्वेश्चन पूछ सकता है, बहुत वी आई क्वेश्चन लगा लीजिएगा, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, निम्न में से नियाग्रा प्रोटोकॉल कब प्रभावी हुआ? नियोगा, माफ कीजिएगा, नयोगा, नियोग्रा नहीं, नयोगा प्रोटोकॉल, ठीक। नियोग्रा तो जलप्रपात है। नयोगा जो आपको प्रोटोकॉल है ये कब प्रभावित हुआ और किसके लिए ये प्रभावित हुआ ये भी पूछ सकता है। तो नयोगा प्रोटोकॉल चौदह में आया था और उसी समय प्रभावित हुआ था। नयोगा प्रोटोकॉल 2010 में एक संधि हुआ था, उसके अनुसार ही स्वीकार किया गया था 2010 में ही, और ये प्रभावी हो गया था 2014 से, ठीक। और इसमें क्या कहा गया है? तो इसमें इस इसमें क्या किया गया है कि जो भी जेनेटिक संसाधन होंगे ना उसको अच्छे से प्रयोग में लाया जाएगा और उचित और बराबर बंटवारे किए जाएंगे, ठीक। ये आपको बताया गया है आपको नयोगा प्रोटोकॉल के तहत, ठीक। तो ये 2014 से प्रभावी हो गया था। तो 16 का आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, कांग्रेस के पूर्ववर्ती संस्थाओं में शामिल ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन कब स्थापित किया गया? जो कांग्रेस है इसकी स्थापना था अठारह सौ पचासी में एवं ऑक्टोबियन ह्यूम द्वारा किया गया था और उमेश चंद्र बनर्जी पहले अध्यक्ष बनाए गए थे, ठीक। इससे पूर्ववर्ती एक संस्था था ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन, इसकी स्थापना कब किया गया था? तो ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ इक्यावन में किया गया था, ठीक। ये आपको माना जाता है कांग्रेस की पूर्ववर्ती संस्था, ठीक, ये याद रखिएगा। तो सत्रह के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर बी हो जाएगा, सत्रह के आंसर बी, बी हो जाएगा, ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए, किस बौद्ध संगीति के आयोजन के बाद महात्मा बुद्ध को देवता मान लिया गया? किस बौद्ध संगीति के बाद महात्मा बुद्ध को देवता मान लिया गया और जो बौद्ध धर्म है ये दो भागों में भी बट गया था, तो ये आपको हो जाएगा चतुर्थ बौद्ध संगीति। चतुर्थ बौद्ध संगीति के बाद ही आपको बौद्ध धर्म जो हो जाएगा ये दो भागों में बट गया था और वहाँ पर एक जो भाग है ये महात्मा बुद्ध को देवता मानने लगा था और पूजने लगा था। चतुर्थ बौद्ध संगीति का आयोजन के बाद ही बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया, हीनयान और महायान जो बोला जाता है। महायान शाखा के लोग जो बुद्ध भगवान को देवता के रूप में पूजने प्रारंभ कर दिए थे, ठीक। प्रथम बौद्ध संगीति जो हुआ था ये कब हुआ था? तो ये अजातशत्रु के शासनकाल में हुआ था, राजगिरी में हुआ था, ठीक। द्वितीय बौद्ध संगीति जो हुआ था ये कालाशोक के शासनकाल में हुआ था, ठीक, ये याद रखिए वैशाली में। तृतीय जो हुआ था यह पाटलिपुत्र में हुआ था अशोक के शासनकाल में, और चतुर्थ जो हुआ था यह कुंडलग्राम कश्मीर में हुआ था, यह ध्यान में रखिएगा, कनिष्क के शासनकाल में। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, निम्नलिखित में से किसको मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया? मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है ये आपको बताना है। निम्नलिखित में से किसे मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया? तो अब ये मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है, आराम से आप लगा सकते हैं इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। चौबीसवां मुख्य आपको है ये, ठीक, मुख्य चुनाव आयुक्त, तो ये हो जाएंगे सुशील चंद्र, आंसर हो सुशील चंद्रा होगा, माफ कीजिएगा, सुनील नहीं, सुशील चंद्रा सी हो जाएगा, ये आपको मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। क्वेश्चन नंबर बीस देखिए, लक्षद्वीप में कितने द्वीप समूह हैं? जो लक्षद्वीप है, जैसे भारत का दो, दो, दो द्वीपीय राज्य है जो केंद्र शासित राज्य, यहाँ पर लक्षद्वीप है, यहाँ पर अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। तो ये लक्षद्वीप में टोटल आप देखिएगा तो छत्तीस द्वीप है, आपको बीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर ए हो जाएगा, और इसकी राजधानी कवारती है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस कि डुरंड कप किस खेल से संबंधित है? जो डुरंड कप है ये किस खेल से संबंधित है ये आपको पता है। डुरंड रेखा भी पूछ सकता है किन किन देशों के बीच में मिलता है। तो अभी तो जो भारत जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कर लिया है तो वो अब पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच में ही ज़्यादातर ऑप्शन दे देता है, ये ध्यान में रखिएगा, नहीं तो अगर अफगानिस्तान पाकिस्तान के बीच में भी ऑप्शन दे सकता है, ठीक, और इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में भी ऑप्शन दे सकता है। तो डुरंड जो खेल एक होता है, डुरंड खेल किससे संबंधित है, तो ये आपको बताना है किससे संबंधित है, तो ये फुटबॉल से संबंधित है डुरंड कप।
इक्कीस के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, निम्नलिखित में से निषेचन की क्रिया कहाँ पर होती है? जो निषेचन की क्रिया होती है यह कहाँ पर होती है, ये आपको बताना है। निषेचन की क्रिया कहाँ पर होती है, ठीक, निम्नलिखित में से तो फिलिपियन ट्यूब में होती है और जिसे अंडवाहिनी आप बोल सकते हैं, अंडवाहिनी में होता है, ठीक, कहाँ होता है? अंडवाहिनी में। तो मानव में आंतरिक निषेचन होता है जो कि मैथुन क्रिया द्वारा नर युग्मक जिसे शुक्राणु बोलते हैं और स्त्री जननांग में प्रवेश करते हैं। करोड़ों शुक्राणु योनि में प्रवेश होकर गर्भाशय ग्रीवा से गर्भाशय की ओर बढ़ते हैं। अंततः सिर्फ एक शुक्राणु डिम्ब डिम्बवाहिनी मीन्स की अंडवाहिनी नली में, जिसे फिलोपियन ट्यूब बोला जाता है, में निषेचित हो जाता है, ठीक, बी हो जाएगा इसके आंसर। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, गेहूं के खेती के लिए, लिए कौन से उर्वरक का उपयोग किया जाता है? गेहूं की खेती, देखिए गेहूं की खेती या आपको धान की खेती सबसे ज़्यादा जो होता है जलोढ़ मिट्टी में, और जो खेती करते होंगे उनको पता है कि यूरिया एक खाद मारा जाता है, यूरिया खाद लाया जाता है और मारा जाता है, ठीक। तो ये आपको इसमें नाइट्रोजन होता है, क्या होता है? नाइट्रोजन होता है, ठीक। तेईस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपको बी हो जाएगा, नाइट्रोजन। इसलिए आप देखिएगा गेहूं की खेती को अगर सही अच्छे तरीका से गेहूं आपको होना चाहिए तो बोला जाता है कि दलहनी पौधे भी लगाइए, क्योंकि वो नाइट्रोजनीकरण करता है, जिससे गेहूं की खेती में आपको गेहूं का बढ़ जाता है उपज, ठीक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी। ऐसे नाइट्रोजन जो है ये वायुमंडल में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, अठहत्तर परसेंट के करीब वायुमंडल में हमारे नाइट्रोजन पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, निम्न में से कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली गैस का नाम क्या है? प्रयोग में लाई जाने वाली गैस का नाम जो कृत्रिम रूप से आपको कच्चे फलों को पका लिया जाता है, ये आपको बताना है, ध्यानपूर्वक देखिएगा, क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक। तो फलों को पकाने में एसिटिलीन और एथिलीन दोनों गैसों का उपयोग किया जाता है, ठीक। एसिटिलीन और एथिलीन दोनों का उपयोग किया जाता है, तो इसके आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, एसिटिलीन और एथिलीन दोनों का प्रयोग किया जाता है, कार्बाइड भी बोला जाता है इसे। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त होने वाली गैस निम्नलिखित में कौन है? वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त होने वाली गैस निम्नलिखित में से कौन है, ये आपको बताना है। जो कि वनस्पति तेल से वनस्पति घी बना देता है, इसमें से कौन सा गैस है? आप जानते हैं कि हाइड्रोजनीकरण, हाइड्रोजनीकरण द्वारा ही आपको क्या होता है कि वनस्पति घी से आपको वनस्पति तेल से वनस्पति घी बन जाता है, ठीक। तो इसमें हाइड्रोजन का उपयोग होता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। वनस्पति सोल से तेल से वनस्पति घी हाइड्रोजनीकरण की प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है और उत्प्रेरक के रूप में इसमें कौन इस्तेमाल किया जाता है? तो निकेल, याद रखिएगा, निकेल उत्प्रेरक की उपस्थिति में ही वनस्पति तेलों के साथ हाइड्रोजनीकरण हाइड्रोजन वसा बनता है, ठीक। तो निकेल का उत्प्रेरक के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन पूछता है तो मैंने बता दिया, सी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए, निम्न में से क्रोमेटोग्राफी के तकनीक का प्रयोग किया जाता है। तो ये आपको क्रोमेटोग्राफी, देखिए क्रोमेटोग्राफी जो है, क्रोमेटोग्राफी बहुत लोग गलत कर देंगे क्वेश्चन को, ध्यानपूर्वक देखिएगा। इस तकनीक का प्रयोग किया जाता है, इस तकनीक का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, ये रहा आपका ऑप्शन, ठीक। तो क्रोमेटोग्राफी का प्रयोग किया जाता है, आपको पता है, एक मिश्रण से किसी पदार्थ को अलग करने के लिए। इसका सटीक आंसर ये होगा, ठीक, एक मिश्रण से पदार्थ को अलग करने के लिए ही किया जाता है क्रोमेटोग्राफी का, ठीक, तकनीक का प्रयोग। तो ये हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए, निम्न में से वेल्डिंग में प्रयोग होने वाली गैस कौन सी है?
ये आपको बताना है कि वेल्डिंग में प्रयोग होने वाली निम्न में से गैस कौन सी है, आपके सामने ऑप्शन है। तो वेल्डिंग में प्रयोग होने वाली निम्न में से गैस कौन सी है आपको बताना है। ये रहा आपके सामने ऑप्शन। तो बताइए, ध्यानपूर्वक क्वेश्चन देखिए और ये आपको बताना है, ऑप्शन आपके सामने है। वेल्डिंग में प्रयोग करने के लिए कौन से है, तो ऑक्सीजन और एस्टिलीन, ऑक्सीजन और एस्टिलीन ऑप्शन में आपको जहाँ मिलेगा लगा लीजिएगा, ठीक। वहीं आपको देखिए बी वाला ऑप्शन में आपको दिया हुआ है ऑक्सीजन और एस्टिलीन वेल्डिंग में प्रयोग किया जाता है, ठीक। ये याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है। आ, ये वेल्डिंग एक प्रक्रिया है जिसमें एस्टिलीन और ऑक्सीजन अपक्रिया द्वारा ताप के माध्यम से धातुओं को पिघलाकर जोड़ा जाता है, ठीक, और ठीक भी किया जाता है अगर टूट जाता है कोई धातु तो। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है कि शक्कर के किण्वन से क्या बनता है। जो शक्कर है इसके किण्वन से क्या बनता है ये आपको बताना है, शक्कर के किण्वन से क्या बनता है, ठीक, आपके सामने ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, शक्कर के किण्वन से क्या बनता है, तो शक्कर के किण्वन से इथाइल एल्कोहल, शक्कर के किण्वन से क्या बनता है तो इथाइल एल्कोहल, आराम से आप लगा लीजिएगा, ठीक। किण्वन द्वारा ही सब दारू उरू बनता है, आप याद रखिएगा, ठीक। अट्ठाईस का आंसर ये है। क्लोरोफिल यहाँ पर दिया है जो कि पत्तों में जो हरा होता है, हरा किसके कारण क्लोरोफिल, और क्लोरोफिल में मैग्नीशियम पाया जाता है, ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए, निम्न में निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन के द्वारा सिक्किम भारत का एक राज्य बन गया था। ध्यानपूर्वक क्वेश्चन देखना, ये बोल रहा है कि सिक्किम एक भारत का राज्य बन गया था, तो सबसे पहले सिक्किम सह राज्य के रूप में बना था आपको पैंतीसवें संविधान संशोधन द्वारा सह राज्य के रूप में। तो ये पूछ रहा है सिक्किम भारत के एक राज्य बन गया था, तो सह राज्य के रूप में ही ये पूछ रहा है बन गया था, ठीक। और फिर जब ये सह राज्य के रूप में बना तो फिर छत्तीसवां संविधान संशोधन कर कर इसे पूर्ण राज्य का भी दर्जा दे दिया गया था, ठीक। और ये सिक्किम जो है, जो आपको पैंतीसवां संविधान संशोधन किया गया था, ये उन्नीस सौ चौहत्तर में किया गया था, जिसमें सह राज्य के दर्जा दिया गया था, सिक्किम को अपने में भारत में अपने में मिला लिया था सह राज्य बोलकर। और फिर छत्तीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचहत्तर में सिक्किम को बाईसवां राज्य का दर्जा दे दिया गया था और बाईसवां राज्य बन गया था, ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तीस देखिए, सर्वप्रथम मानव हृदय प्रत्यारोपण हुआ था। जो सर्वप्रथम मानव हृदय का प्रत्यारोपण हुआ था ये कहाँ पर हुआ था और किसके द्वारा हुआ था ये भी पूछ सकता है, ठीक। तो सर्वप्रथम मानव हृदय का प्रत्यारोपण दक्षिण अफ्रीका में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? दक्षिण अफ्रीका में हुआ था, ठीक। और ये किया गया था डॉक्टर कृष्णन बर्नार्ड द्वारा, डॉक्टर कृष्णन बर्नार्ड द्वारा किया गया था सबसे पहले हृदय का सफलतापूर्वक जो प्रत्यारोपण हृदय का, ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतीस देखिए, निम्न में कौन हेपरिन नामक पदार्थ बनाता है? ये आपको बताना है कि निम्न में कौन हेपरिन, हेपरिन नामक पदार्थ बनाता है। हेपरिन के कारण ही जो ब्लड होता है ना, वो आपको याद रखिएगा, हेपरिन के कारण ही जमता है, ठीक। तो क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि हेपरिन नामक प्रमुख पदार्थ यकृत द्वारा बनाया जाता है, जो कि रक्त वाहिनियों में रक्त को आपको जमने से रोकता है। क्या करता है? जमने से रोकता है। रक्त वाहिनियों में मान लीजिए नस, नस के अंदर ही अगर रक्त जम जाता है तो लोग मर जाएगा, उसको ना जमे इसके लिए हेपरिन। और विटामिन के भी याद रखिएगा, विटामिन के है विटामिन के है, ये याद रखिएगा कि रक्त को थक्का बनने के लिए विटामिन के है किसके लिए, अगर विटामिन के की कमी होता है तो रक्त थक्का नहीं बनता है। मान लीजिए आपको चोट लग गया और आपको क्या हो गया कि ब्लड गिरने लगा काफ़ी ज़्यादा, विटामिन के की कमी है ना तो वो थक्का ही नहीं बनेगा, काफ़ी ब्लड गिरने लगेगा, ठीक। तो ये विटामिन के होता है, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। और हेपरिन क्या होता है, जो अंदर आपको ब्लड सर्कुलेशन चल रहा है वो अंदर ब्लड ना जमे इसके लिए हेपरिन होता है, जो कि यकृत द्वारा शायद स्रावित होता है, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। हेपरिन जो हेपरिन है ये यकृत द्वारा बनता है। तो इकतीस के आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर बत्तीस के संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों के संरक्षण का दायित्व किस पर है? संविधान के अंतर्गत जो मूल अधिकार दिए गए हैं, संविधान के भाग तीन में फंडामेंटल राइट दिया गया है जो कि यूएसए के संविधान से लिया गया है, उसके संरक्षण का दायित्व किस पर दिया गया है? तो हमारे संविधान में आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक पहले जो थे ये सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन संपत्ति का अधिकार जो मौलिक अधिकार था, जो सतवां मौलिक अधिकार था, उसे हटा दिया गया था। कब हटाया गया था? तो उन्नीस सौ अठहत्तर में हटाया गया था, चौवालीसवें संविधान संशोधन कर कर, और उसे अब लीगल राइट का स्टेटस दे दिया गया है, मीन्स कि उसे लीगल राइट बना दिया गया है और आर्टिकल तीन सौ ए में डाल दिया गया है। अब हमारे संविधान में छः मौलिक अधिकार हैं, छः मौलिक अधिकार, ये ध्यान में रखिएगा। और छः मौलिक अधिकार का अगर उल्लंघन होता है तो आर्टिकल बत्तीस के तहत रिट जारी किया जाता है, पाँच रिट, ठीक, और वो आप सीधे जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, संरक्षण प्रदान करता है हमारे जो फंडामेंटल राइट है उसका, ठीक। तो सुप्रीम कोर्ट हो जाएगा, इसके सर्वोच्च न्यायालय हो जाएगा, ठीक। अगर फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होता है तो आर्टिकल बत्तीस के तहत आपको सीधे सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं और आर्टिकल दो सौ छब्बीस के तहत सीधे आप हाई कोर्ट जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि नई नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 लागू करने वाला पहला राज्य, नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है ये आपको बताना है। जो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू किया है यह है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश ही नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति लागू किया है जो अभी 2020 में आया था। तो तैंतीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपको ए लगा लीजिएगा, ठीक। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखिए, पालक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? आप सभी लोग जानते हैं पालक जब भी नाम आता है तो आपके दिमाग में आयरन आता होगा, क्योंकि पालक में सबसे ज़्यादा आयरन होता है। और अगर किसी को ब्लड की कमी होती है तो डॉक्टर उसे पालक खाने के लिए बोलते हैं, या हरा सब्जी कोई भी जिसमें आयरन प्रचुर मात्रा में मिलता है। आयरन क्यों? क्योंकि आयरन हीमोग्लोबिन में पाया जाता है और आयरन की कमी से ही आपको ब्लड की भी कमी हो जाती है, ठीक, जिसे एनीमिया भी बोला जाता है। तो ये याद रखिएगा। तो ये पालक में एक अम्ल भी पाया जाता है और इसे ऑक्जेलिक अम्ल भी बोला जाता है, ठीक। तो चौंतीस के आंसर सी हो जाएगा, यह ध्यान में रखिएगा। और पालक में सबसे ज़्यादा आयरन पाया जाता है, यह भी ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखिए, पूर्वी तटीय मैदान को अन्य नाम से जाना जाता है। जो पूर्वी तटीय मैदान है इसे एक और अन्य नाम से जाना जाता है। जैसे पश्चिमी तटीय मैदान को तो कहीं मलबार, कोंकण, ठीक, ये सब अलग अलग जो नाम दिया गया है, वैसे ही पूर्वी तटीय मैदान को भी आपको एक अन्य नाम से जाना जाता है जिसे कहा जाता है कोरोमंडल का तटीय मैदान। क्या? कोरोमंडल का तटीय मैदान। तो पैंतीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर बी। पूर्वी तटीय मैदान बंगाल की खाड़ी के तट के आपसे लेकर कन्याकुमारी के तट के बीच में यहाँ से आपको समानांतर के रूप में आपके दिखाई देता है, जिसे कोरोमंडल तट बोला जाता है। यह कृष्णा नदी के जो डेल्टा है यहाँ से लेकर और कन्याकुमारी के बीच में पाया जाता है, यह ध्यान में रखिएगा।
उत्तरी सरकार भी आपको उधर ही पाया जाता है, इधर इधर उत्तरी सरकार पाया जाता है जो तट है। चलिए आगे चलते क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखिए, निम्नलिखित में से किस समाचार पत्र पर वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लागू हुआ? जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लागू हुआ था ये किस एक समाचार पत्र पर लागू हुआ था? ठीक, देखिए असल में समाचार पत्र जो है उसको दबाने के लिए ये शुरुआत किया गया था अंग्रेजों द्वारा। ठीक, अगर देश के कोई भी बात को लाते थे या जो अंग्रेज है उनके बातों को विरोध किया जाता था, तो इसमें सबसे प्रमुख प्रकाश था सोम प्रकाश, जो अखबार था, माफ़ कीजिएगा, सबसे प्रमुख वो सोम प्रकाश था। और भारत मिहिर भी एक आपको पर, दोनों पर क्या लगा था, ये लगा था। ठीक, और यहाँ पर याद रखिएगा वर्नाकुलर जो प्रेस एक्ट आया था अठारह सौ अठहत्तर में लागू हुआ था और उस लिटन द्वारा, किसके द्वारा, लिटन द्वारा लागू हुआ था, वायसराय था Lytton. Question number eight seven, question number सैंतीस देखिए, बेस्ट फिल्म के लिए तिरानवेवां ऑस्कर अवार्ड किसे दिया गया है? बेस्ट फिल्म के लिए तिरानवे ऑस्कर अवार्ड, तो ऑस्कर अवार्ड से जो भी क्वेश्चन बनता है मैं आपको बता देता हूँ, और यहाँ से क्वेश्चन बनेगा नो डाउट, ये तो ध्यान में एकदम रखिएगा। तो एक फिल्म आया था नोमेडलैंड, नोमेडलैंड जो नहीं इधर उधर घुमंटी भोटिया होते हैं उसी टाइप से एक फिल्म बहुत बेस्ट बनाया गया है, ठीक, नोमेडलैंड, ठीक। और ये आपको तिरानवे ऑस्कर अवार्ड जीता है और ये बहुत से मूवी अवार्ड जीता है, जैसे कि ऑस्कर अवार्ड की शुरुआत जो हुआ था ये उन्नीस सौ चौबीस में हुआ था। और जो नोमेडलैंड जो है ये इसके डायरेक्टर जो हैं ये आपको है क्लोझाव, क्लोझाव है ये याद रखिएगा। और ऑस्कर 2020 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता अगर पूछे तो कंफ्यूजन नहीं, एंथोनी हॉपकिंस, और इनको जो मिला है फेम, जो फेम, फिल्म के लिए द फादर के लिए मिला है, जो आपको एंथोनी हॉपकिंस है इनको जो फिल्म के लिए मिला है द फादर के लिए, इनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है। लेकिन अब आगे का जो भी अवार्ड है, जैसे बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड जो ऑस्कर के लिए मिला है ये फ्रांसीसी में डोरमेंड को मिला है, जो कि नोमेलैंड के लिए मिला हुआ है, यह ध्यान में रखिएगा। और बेस्ट फिल्म भी आपको नोमेडलैंड के लिए मिला हुआ है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखिए, निम्नलिखित में कौन सा देश क्वाड सदस्य नहीं है? क्वाड, क्वाड बार बार हम लोग न्यूज़ में सुनते होंगे क्वाड, तो क्वाड का सदस्य नहीं है ये आपको बताना है। तो ये चार देशों का आपको एक ग्रुप है क्वाड है, जो कि चाइना को टेकल करने के लिए ये बनाया गया है, और इंडो पैसिफिक जो रीजन है उसमें शांति बहाल करने के लिए, जिसमें भारत है, ऑस्ट्रेलिया है, अमेरिका है और जापान है। ठीक, इसमें रूस नहीं है, क्वाड में रूस नहीं है, यही पूछ रहा है सदस्य नहीं है क्वाड का, तो रूस नहीं है। अड़तीस का आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस देखिए, एम एस सी एस चौदह सौ सात क्या है? एम एस सी एस चौदह सौ सात आखिर क्या है, किसका एक रूप है, ये आपको बताना है। ठीक, तो ये एक क्या है, एम एस सी एस चौदह सौ सात जो है ये एक सोयाबीन के नए नए किस्म है। ठीक, जो अलग अलग क्षेत्रों में ज़्यादा सोयाबीन उगाया जाए इसके लिए ये बनाया गया है। तो सोयाबीन का एक नई किस्म है, और ये सोयाबीन सबसे ज़्यादा कहाँ पर होता है, तो सोयाबीन सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में होता है। ठीक, उनतालीस के आंसर बी हो जाएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर चालीस देखिए, क्वेश्चन नंबर चालीस है, global gender gap index, global gender gap index 2021 Bharat का कौन सा स्थान रहा? तो ग्लोबल जो जेंडर गैप इंडेक्स 2021 है इसमें भारत का स्थान कौन सा रहा है, तो बहुत ही खराब एक सौ चालीसवां स्थान रहा है। ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा चालीस का आंसर ए हो जाएगा। टोटल मैंने चालीस क्वेश्चन कराया, ठीक, ज़्यादा समय मैं नहीं लिया क्योंकि इसे टेस्ट के भांति आप सभी लोगों को लेना है, ठीक। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा और कल का टेस्ट भी आप जरूर लगा लीजिएगा, उसका भी लिंक मैं आपको नीचे दे दूंगा। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।